नमस्कार, मैं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 25 जनवरी, दिन गुरुवार। खबरों के बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिहार के युवा अब इस प्रतियोगिता के तहत जीत सकते हैं लाखों रुपए के इनाम। गणतंत्र दिवस को लेकर पूरी हुई तैयारी, चौदह विभागों की दिखाई जाएंगी झांकियां। Manoj Bajpayee की यह film premiere Berlin film festival में होगी शामिल। Karpuri Jayanti के अवसर पर गृह मंत्री ने जारी किए स्मारक सिक्का और डाक टिकट। आईसीसी ने सूर्य कुमार यादव को चुना T twenty I cricketer of the year. अब चलिए बढ़ते हैं अब तक के बिहार के 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bank of Baroda में निकली भर्ती। वैसे युवा जो बैंक में नौकरी की चाह रख रहे हैं उनके लिए अच्छी खबर है। दरअसल मैनेजर के रिक्त पदों पर Bank of Baroda द्वारा भर्ती निकाली गई है। यह भर्ती कुल अड़तीस पदों पर आई है। आवेदन करने के लिए इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक website bank of Baroda dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तारीख आठ फरवरी 2024 है। भर्ती के लिए यदि उम्मीदवारों के शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो जरूरी है कि आपके पास किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या संस्थान से स्नातक की डिग्री हो, साथ ही न्यूनतम तीन महीने का कंप्यूटर सर्टिफिकेट भी आपने हासिल कर रखा हो। उम्मीदवारों की आयु सीमा 25 से 35 वर्ष के बीच में होनी चाहिए। भर्ती से संबंधित अधिक जानकारी के लिए आप इसके नोटिफिकेशन को देख सकते हैं। बिहार के युवा इस प्रतियोगिता के तहत जीत सकते हैं लाखों रुपए के इनाम। यदि आप भी उन युवाओं में से हैं जो वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी में दिलचस्पी रखते हैं तो यह खबर आपके लिए है। दरअसल बिहार में सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के अंतर्गत बिहार संवाद समिति युवाओं के लिए हर हफ्ते कॉन्टेस्ट में भाग लेने का मौका लेकर आई है। इसका आयोजन उनतीस जनवरी 2024 से हर हफ्ते शुरू होगा। इस कॉन्टेस्ट में भाग लेने में जीतने पर आप हर हफ्ते लाखों के इनाम जीत सकते हैं। बता दें कि बिहार संवाद समिति प्रथम सप्ताह के थीम की जानकारी 26 जनवरी को देगा। इस प्रतियोगिता में वही युवा भाग ले सकते हैं जो बिहार के अस्थायी निवासी हैं और उनकी उम्र कम से कम 18 वर्ष है। इसकी जानकारी आपको E A D V T P R D dot Bihar dot G O V dot in slash जन भागीदारी वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगी। हालांकि इससे संबंधित अधिक जानकारी आप सोशल मीडिया एक्स पर I P R D Bihar के आधिकारिक ट्विटर हैंडल पर भी देख सकते हैं। बिहार पैटर्न में आज हम बात करेंगे Telhara University के बारे में। Telhara University बिहार के nalanda जिले के एंकगर सराय ब्लॉक के तेल्हारा गांव में स्थित है। Telhara University एक बौद्ध मठ है जो पहली शताब्दी ईस्वी पूर्व का है। प्राप्त अवशेषों के आधार पर Telhara University nalanda और विक्रमशिला विश्वविद्यालय से भी प्राचीन है। पुरातत्वविदों ने इस ईंट की खोज की है जिसे इस प्राचीन विश्वविद्यालय के नींव के रूप में उपयोग किया गया था। ईंट का परिमाप बयालीस गुना बत्तीस गुना छह सेंटीमीटर है। इससे पहली शताब्दी के कुषाण काल के प्रभाव का खुलासा होता है। इस बात के पुख्ता प्रमाण है कि चौथी शताब्दी के nalanda और छठी शताब्दी के विक्रमशिला विश्वविद्यालय से तेल्हारा विश्वविद्यालय प्राचीन है।
गणतंत्र दिवस को लेकर पूरी हुई तैयारी, चौदह विभागों की दिखाई जाएंगी झांकियां। गणतंत्र दिवस के अवसर पर patna के गांधी मैदान में रिहर्सल चल रहा था, जिसे बीते दिन फाइनल कर दिया गया है। इस दौरान नवनियुक्त आईपीएस दीक्षा भावरे चल रहे इस पूरे परेड का नेतृत्व करती नजर आई। मौके पर ही patna के प्रमंडलीय आयुक्त कुमार रवि, patna आईजी गरिमा मलिक और patna एसएसपी राजीव मिश्रा समेत और भी कई अन्य अधिकारी उपस्थित थे। इस संबंध में प्रमंडलीय आयुक्त कुमार रवि द्वारा बताया गया है कि पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस के उपलक्ष्य में patna के गांधी मैदान में यह पूरा आयोजन होता है, जिसको लेकर तैयारियां पूरी कर ली गई है। उन्होंने बताया कि गणतंत्र दिवस के इस अवसर पर लगभग 20 टुकड़ियां झंडोत्तोलन के परेड में शामिल होकर सलामी देने वाली है। इस दौरान गांधी मैदान में बिहार सरकार के चौदह विभागों की झांकियां देखने को मिलेंगी। साथ ही सुरक्षा के लिहाज से गांधी मैदान में अस्थायी थाना, गेटों पर मजिस्ट्रेट और इंस्पेक्टर रैंक के अधिकारी की तैनाती रहेगी। साथ ही गांधी मैदान के चारों तरफ एसटीएफ समेत Bihar Police के जवान तैनात रहेंगे। Bihar Police मुख्यालय ने तैंतालीस फरार अपराधियों पर तीन लाख रुपए तक के इनाम की की घोषणा। बढ़ते अपराध के मामले को लेकर patna पुलिस मुख्यालय द्वारा की गई बड़ी कार्रवाई की जा रही है। अभी हाल में ही पांच लाख रुपए से लेकर तीन लाख रुपए तक के इनामी अपराधियों को पुलिस मुख्यालय के निर्देश पर एसटीएफ और Bihar Police की टीम द्वारा गिरफ्तार कर जेल भेजा गया था। अब एक बार फिर से तैंतालीस फरार नक्सलियों और अपराधियों के विरुद्ध पुलिस मुख्यालय द्वारा पुरस्कार की राशि की घोषणा की गई है। बता दें कि इन पुरस्कारों की वैधता दो वर्षों के लिए है। पुलिस भी इन फरार अपराधियों को गिरफ्तार करने और अभियान चलाकर छापेमारी करने में लगी है। इन तैंतालीस फरार अपराधियों में सबसे पहला नाम lakhisarai के रहने वाला रावण कोड़ा का है। इस पर इक्कीस मामले चल रहे हैं। पुलिस मुख्यालय ने इस अपराधी पर पूरे तीन लाख रुपए तक के इनाम की घोषणा की है। दूसरे नंबर पर munger का रहने वाला सुरेश कोड़ा है। इस पर भी तीन लाख रुपए के इनाम की घोषणा हुई है। एससी या एसटी बच्चों को निःशुल्क प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी के साथ राज्य सरकार देगी छात्रवृत्ति। प्रदेश सरकार अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के बच्चों को यूपीएससी, बीपीएससी और कैट मैट जैसी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करवाती है। यह तैयारी इन वर्ग के बच्चों को छह महीने की अवधि के लिए निःशुल्क दिया जाता है। वर्तमान में इसकी तैयारी बिहार के दस जिलों में करवाई जा रही है। इन दस जिलों में patna, भागलपुर, दरभंगा, गया, भोजपुर, muzaffarpur, saran, सहरसा, पूर्णिया और munger शामिल है। यदि आप इन प्रतियोगी परीक्षाओं की निःशुल्क तैयारी के लिए नामांकन लेना चाहते हैं तो जरूरी है कि आप बिहार राज्य के अस्थायी निवासी हों और एससी एसटी वर्ग से अपना संबंध रखते हों। इन प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी के लिए चयन प्रक्रिया की बात करें तो उम्मीदवारों का चयन प्रक्रिया से प्राप्त अंक के आधार पर मेधा सूची के जरिए किया जाएगा। जिन उम्मीदवारों का चयन इसके लिए होगा उन्हें छात्रवृत्ति भी दी जाएगी। जो स्थानीय छात्र होंगे उन्हें हर महीने पंद्रह सौ रुपये मिलेंगे, तो वहीं जिला के बाहर रहने वाले छात्रों को हर महीने तीन हजार रुपये दिए जाएंगे। इससे संबंधित अधिक जानकारी के लिए आप जिला के अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति कल्याण कार्यालय में जाकर संपर्क कर सकते हैं।
Karpuri Jayanti के अवसर पर गृह मंत्री ने जारी किए स्मारक सिक्का और डाक टिकट। बीते दिन कर्पूरी ठाकुर के जन्म शताब्दी के अवसर पर गृह मंत्री अमित शाह ने स्मारक सिक्का और डाक टिकट जारी किया है। इस दौरान उन्होंने कर्पूरी ठाकुर को भावपूर्ण श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए कहा कि वे अपने सादगी से, स्वभाव से, कर्म से, अपने सिद्धांत प्रियता से, सरलता से, गरीब वंचितों के प्रति अपनी संवेदना से जननायक तो बने थे, लेकिन जननायक को भारत रत्न बनने में बहुत लंबा समय चला गया। ढेर सारे लोग आए, लेकिन किसी ने भी कर्पूरी ठाकुर को वह सम्मान नहीं दिया, यहाँ तक कि इसके बारे में कभी सोचा भी नहीं। आज उनकी सौवीं जयंती पर गरीब के घर में पले बढ़े कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न से सम्मानित करने का फैसला लिया गया है। आगे अमित शाह ने कहा कि मोदी जी ने न सिर्फ जननायक को सम्मानित किया है, बल्कि देश के सत्तर करोड़ गरीबों को सम्मानित किया है। खेलो इंडिया यूथ गेम में पहली बार बिहार के लाल ने किया कमाल। खेलो इंडिया यूथ गेम जो तमिलनाडु में आयोजित हुआ था, इसमें बिहार के गया के रहने वाले प्रहलाद कुमार ने भी अपना जगह बनाया है। तीन किलोमीटर व्यक्तिगत स्पर्धा में इन्होंने रजत पदक अपने नाम किए हैं। बता दें कि खेलो इंडिया यूथ गेम में अपनी जगह बनाकर प्रहलाद कुमार के पहले ऐसे खिलाड़ी बन गए हैं जिन्होंने खेलो इंडिया में अपनी जगह बनाई है। प्रहलाद का घर गया जिले के अतरी प्रखंड क्षेत्र में नरावट गांव में पड़ता है। प्रहलाद अपना संबंध एक मध्यम वर्गीय परिवार से रखते हैं। इन्हें शुरू से ही साइकिलिंग में काफी रुचि थी। दसवीं पास करने के बाद ही ये patna आ गए और यहाँ इन्होंने साइकिलिंग का प्रशिक्षण लिया। फिर दिल्ली जाने के बाद कई कोच के गाइडेंस में इन्होंने बेहतर प्रदर्शन किया और अब इन्होंने राष्ट्रीय स्तर पर भी अपना नाम किया है। इन्होंने रजत पदक अपने नाम कर के पूरे बिहार को राष्ट्रीय स्तर पर गौरवान्वित किया है। बिहारी बर्थडे स्पेशल में आज हम बात करेंगे विशाल आदित्य सिंह के बारे में। विशाल आदित्य सिंह का जन्म आज के ही दिन वर्ष अठारह सौ अठासी में बिहार के आरा में हुआ था। यह एक भारतीय मॉडल और अभिनेता हैं। उन्होंने अपने अभिनय की शुरुआत 2011 में टेलीविजन धारावाहिक चंद्रगुप्त मौर्य से की थी। उन्होंने टीवी धारा उन्होंने टीवी धारावाहिक बेगूसराय में लखन सिंह की भूमिका के साथ प्रसिद्धि प्राप्त की थी। साल 2011 में इन्होंने खतरों के खिलाड़ी में हिस्सा लिया, जिसमें वे तीसरे नंबर पर रहे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि साल 2018 में विशाल आदित्य सिंह को टाइम्स ऑफ इंडिया के सबसे चहीते पुरुषों की टेलीविजन सूची में तेरहवें स्थान पर रखा गया था। साल 2019 में इन्होंने एक बार फिर से बाजी मारी और टाइम्स ऑफ इंडिया के सबसे चहीते पुरुषों की टेलीविजन सूची में सत्रहवें स्थान पर रहे। साल 2020 में विशाल 18वें स्थान पर रहे। जुलाई 2019 में वे मधुरिमा तुली के साथ नृत्य नाटक नच बलिए के नौवें सीजन में एक सेलिब्रिटी प्रतियोगिता के रूप में शामिल हुए और सेकंड रनर अप बने। उन्होंने reality TV show Bigg Boss के तेरहवें सीजन में वाइल्ड कार्ड प्रतियोगी के रूप में भी प्रवेश मिला था।
ऐसे जाने आपका फोन 5G support ले रहा है या नहीं। 5G की सर्विस अब भारत में भी उपलब्ध है। इंटरनेट के अच्छे स्पीड के लिए 5G network अच्छा काम करता है। एयरटेल और जियो जैसी टेलीकॉम कंपनियों ने तो इस नेटवर्क को देश के कई कोने में रोल आउट कर दिया है। तो क्या आपके फोन में 5G की सर्विस सपोर्ट कर रही है? यदि आपको इसका जवाब नहीं पता है तो चलिए आज हम आपको बताते हैं कि कैसे आप इसका पता लगा सकते हैं आपके फ़ोन में 5G की सर्विस सपोर्ट कर रही है या नहीं। इसका पता लगाने के लिए आपको सबसे पहले फ़ोन के सेटिंग में जाना होगा। वहां पर कनेक्शंस के ऑप्शन को देखकर उस पर टैप करें। यहां आने के बाद नेटवर्क मोड पर आए। फिर यहां से आप अपने फ़ोन के 2G, 3G, 4G, 5G connection को चेक कर सकते हैं। यदि यहाँ पर 5G नहीं दिख रहा तो इसका मतलब है कि आपका फ़ोन 5G को सपोर्ट करने में सक्षम नहीं है। हालांकि ऐसा करने से पहले ये जानकारी ले लें कि आपके एरिया में 5G network का कनेक्शन है या नहीं। Manoj Bajpayee की यह film premiere Berlin film festival में होगी शामिल। फिल्मी दुनिया में इन दिनों लगातार Manoj Bajpayee अपने मेहनत के बलबूते नाम कमा रहे हैं। अभी हाल में उनकी web series killer soup release हुई है। अब खबर मिली है कि उनके फिल्म द फेबल को प्रीमियर बर्लिन फिल्म फेस्टिवल में शामिल किया जाएगा। बता दें कि यह फिल्म राम रेड्डी के निर्देशन पर बनाई गई थी। इसे लेकर सबसे खास बात यह है कि भारतीय फिल्म इतिहास में यह पहली फिल्म होगी जो इस प्रीमियर बर्लिन फिल्म फेस्टिवल में शामिल होने जा रही है। बता दें कि यह फेस्टिवल 15 फरवरी से शुरू होनी है। इस सफलता पर प्रतिक्रिया देते हुए Manoj Bajpayee द्वारा कहा गया कि द फेबल के कलाकारों में शामिल होना एक अनूठा अनुभव रहा है। सक्षमता परीक्षा में थोपे जा रहे नियमों पर माध्यमिक शिक्षक संघ के महासचिव ने सीएम नीतीश को लिखा पत्र। सीएम nitish kumar को बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ के महासचिव और पूर्व सांसद शत्रुघ्न प्रसाद सिंह द्वारा पत्र लिखा गया है। इस पत्र में उन्होंने नियोजित शिक्षकों की ली जाने वाली दक्षता परीक्षा की चर्चा की है और कहा है कि विशिष्ट शिक्षक नियमावली 2023 में परीक्षा में शामिल होने वाले शिक्षकों के लिए कठिन से कठिन शर्त लाद दिए गए हैं। शिक्षकों को 3 जिले का विकल्प देना होगा, अन्यथा उन्हें जहां तहां तबादला कर दिया जाएगा। जिले के विकल्प देने के समय उनके सामने इन जिलों की रिक्तियां नहीं होगी, वे अंधकार में रहेंगे। अतः इस प्रावधान को हटा दिया जाए। शिक्षकों के लिए ऐच्छिक ट्रांसफर का ही प्रावधान किया जाए। वहीं ऑनलाइन परीक्षा को लेकर उन्होंने कहा कि जहां तक ऑनलाइन परीक्षा का विभागीय आदेश है, इसका उल्लेख नियमावली से नहीं है। जब 2 लाख से अधिक शिक्षकों की बहाली लिखित परीक्षा ऑफलाइन ली गई थी तो नियोजित शिक्षकों के लिए ऑनलाइन परीक्षा का कोई औचित्य नहीं बनता है। पुराने शिक्षकों को कंप्यूटर का प्रशिक्षण भी नहीं दिया गया है, इसलिए इन कठिन शर्तों को स्वीकार नहीं करेंगे। बिहार की बेटी अंतरा झा ने किया अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर भारत का प्रतिनिधित्व। अंतरा ने ग्लोबल गोल टॉक में संयुक्त राष्ट्र से में भारत का प्रतिनिधित्व किया है। इस सेमिनार में एकमात्र छात्र राजदूत के रूप में उन्होंने अपने विचार व्यक्त किए हैं। अंतरा ने patna में अपनी बीए की पढ़ाई पूरी की। बाद में उन्होंने बनारस हिंदू विश्वविद्यालय से एलएलबी की पढ़ाई की है। अंतरा की यात्रा कानूनी कौशल और तकनीकी कौशल के मिश्रण का प्रतीक है। उनके पिता डॉक्टर श्यामा चरण झा और उनकी मां श्रीमती वासनी झा जिन्होंने शिक्षा और सांस्कृतिक समृद्धि को बरकरार रखा। उन्होंने राष्ट्रीय साइबर नीतियों को आकार देने की प्रतिबद्धता के लिए सर्बिया, रूस, अर्जेंटीना, दक्षिण अफ्रीका के राजनयिकों के साथ सहयोग किया है। उनका शोध राज्य प्रायोजित हमलों से अंतरिक्ष परिसंपत्तियों की रक्षा करने में है, जो अज्ञात क्षेत्रों में कानून के शासन को बनाए रखने के लिए उनके समर्पण को प्रदर्शित करता है, चाहे वो साइबर स्पेस हो या बाहरी अंतरिक्ष हो। प्रदेश के कई जिलों में भीषण शीत को लेकर मौसम विभाग ने जारी किया रेड अलर्ट। बिहार में बीते ही दिनों भयंकर ठंड देखने को मिली। patna समेत कई जिले ठंड की चपेट में रहे। कई जिलों में तो भयंकर कोहरे देखने को मिले। धूप नहीं निकलने के कारण ठंड से लोग और भी परेशान होते नजर आ रहे हैं। पर मौसम को लेकर आज विभाग ने प्रदेश के कई हिस्सों में रेड अलर्ट जारी किया है। जिन जिलों में रेड अलर्ट जारी किया गया उसमें पश्चिम चंपारण, सिवान, saran, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज और sitamarhi, मधुबनी, muzaffarpur, दरभंगा, vaishali, sheohar, samastipur व बक्सर, भोजपुर, रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद, अरवल, साथी, patna, गया, nalanda, shiekhpura, नवादा, बेगूसराय, lakhisarai और jehanabad जिले शामिल हैं। इन जिलों में विभाग के मुताबिक भीषण शीत दिवस होने की संभावना जताई गई है। वहीं प्रदेश के कुछ स्थानों पर शीत दिवस, कुछ स्थानों पर बहुत घना कुहासा और कुछ स्थानों पर घना कुहासा होने की संभावना है। आज का मौसम शुष्क रहने वाला है। प्रदेश में अधिकतम तापमान 16 से 18 डिग्री और न्यूनतम तापमान 6 से 8 डिग्री और 8 से 10 डिग्री होने की संभावना है। इस वजह से दक्षता परीक्षा का संविदा शिक्षक कर रहे हैं विरोध। नियोजित शिक्षकों के लिए दक्षता परीक्षा की तारीख की घोषणा की जा चुकी है। इसके लिए शिक्षा विभाग ने परीक्षा को लेकर कुछ नियम भी तैयार किए हैं। बता दें कि परीक्षा कंप्यूटर बेस्ड होगी और इस परीक्षा में कुल 150 बहुविकल्पीय वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे जाएंगे। ये सभी प्रश्न एक नंबर के होंगे। परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए जो परीक्षार्थी सामान्य वर्ग से उन्हें 40% तक लाना होगा, पिछड़े वर्ग को 36.5% लाना होगा। वही जो परीक्षार्थी अपना संबंध अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और विकलांग वर्ग से रखते हैं या महिला उम्मीदवार है तो उन्हें 32% तक लाना जरूरी है। बता दें कि कई संविदा शिक्षक इस कंप्यूटर बेस्ड परीक्षा का विरोध भी कर रहे हैं। इस मामले को लेकर टीटी प्राथमिक शिक्षक संघ के राज्य संयोजक राजू सिंह द्वारा कहा गया है कि संविदा शिक्षकों ने लगभग 20 साल पहले अपनी परीक्षा उत्तीर्ण की थी और उन्हें कंप्यूटर का कोई ज्ञान नहीं है। बच्चों को लेकर जान ले रेलवे से जान ले रेलवे से जुड़े ये नियम। भारतीय रेलवे आम लोगों के सफर के लिए सबसे सुगम और सस्ता परिवहन का माध्यम है, इसलिए देश की अधिकतर आबादी ट्रेन से ही सफर करना ज्यादा पसंद करती है। यदि आप भी ट्रेन से सफर करना ज्यादा पसंद करते हैं तो आइए आज हम आपको बताएंगे बच्चों को लेकर रेलवे के इस नियम के बारे में। यदि आप आरक्षित बोगी में पाँच साल से कम उम्र के बच्चों के साथ सफर करने वाले हैं तो आपको बता दें कि एक से पाँच साल तक के बच्चों को आप बिना टिकट के भी ले जा सकते हैं, लेकिन इस सफर के दौरान उस बच्चे को अलग से आरक्षित सीटें नहीं दी जाएंगी। वहीं जो बच्चे पाँच साल के ऊपर के हैं तो उन्हें रेलवे द्वारा ट्रैवल इंश्योरेंस भी दिए जाते हैं। यह इंश्योरेंस पाँच लाख रुपए से भी अधिक का हो सकता है। वहीं यदि आप पाँच साल से ऊपर के बच्चों का अलग से सीट लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको टिकट के पूरे पैसे देने होंगे।
नीतीश कुमार ने परिवारवाद पर साधा निशाना। बीते दिन कर्पूरी ठाकुर के जयंती के अवसर पर patna के वेटनरी कॉलेज ग्राउंड में नीतीश कुमार ने सभा को संबोधित करते हुए परिवारवाद पर हमला किया है। उन्होंने कहा कि कर्पूरी ठाकुर जी ने अभी अपने परिवार को आगे नहीं बढ़ाया, लेकिन आज लोग सिर्फ अपने परिवार को ही आगे बढ़ाते हैं। आजकल लोग अपने बेटे को नेता बना देते हैं, बेटा अपने आप को बड़ा नेता बोलता है, बड़ी बड़ी बातें बोलता है, लेकिन कर्पूरी ठाकुर जी ने कभी भी अपने बेटे को अपने पद का लाभ नहीं दिलाया। उन्होंने अपने परिवार को आगे नहीं बढ़ाया। वहीं कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न दिए जाने वाली बात को लेकर उन्होंने कहा कि हम लोग शुरू से ही इसकी मांग कर रहे थे। हमने केंद्र की सरकार से आग्रह किया था और मिला भी था। कर्पूरी ठाकुर जी को भारत रत्न देने की घोषणा हुई, इसके लिए केंद्र सरकार और प्रधानमंत्री जी को बधाई देता हूं। सम्राट चौधरी ने बताया लालू नीतीश का अखिलेश मायावती जैसा होगा हाल। बीते दिन कर्पूरी ठाकुर की जयंती के अवसर पर सम्राट चौधरी ने महागठबंधन पर जमकर निशाना साधा है। केंद्र सरकार द्वारा कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न देने की घोषणा को लेकर सम्राट चौधरी ने कहा कि केंद्र सरकार के इस फैसले से नीतीश कुमार और लालू प्रसाद यादव की खोखली राजनीति की नींव हिल जाएगी। लालू प्रसाद यादव और नीतीश कुमार ने ठीक वही काम किया है जो यूपी में अखिलेश यादव और मायावती ने किया था। वे पिछड़ी दलित जातियों का नाम लेकर प्रदेश को लूटते रहे और अपना घर भरते रहे। उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश की जनता को यह सच पहचाना और उनका साथ छोड़ दिया। अब बिहार की बारी है। लालू लालू और नीतीश कुमार की राजनीति खत्म करने का समय आ गया है। जनता जान गई है कि किस तरह उन्होंने प्रदेश को लूटा और अपना घर भरते रहे। लालू यादव ने लगाया आरोप, इस वजह से कर्पूरी ठाकुर का नाम ले रही बीजेपी। बीते दिन कर्पूरी जयंती समारोह में राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव और डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव कर्पूरी ठाकुर के चित्र पर माल्यार्पण अर्पित करते हुए श्रद्धांजलि अर्पित की। इस दौरान उन्होंने राजद कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा कि कांशीराम ने दलितों को जगाया है और मायावती ने दलितों को डुबोया है। वहीं कर्पूरी ठाकुर की चर्चा करते हुए उन्होंने कहा कि जननायक कर्पूरी ठाकुर सामाजिक न्याय के नेता थे। चुनाव नजदीक आ रहा है, तब वोट बढ़ाने के लिए बीजेपी ने कर्पूरी ठाकुर का नाम लेना शुरू कर दिया है। भारत रत्न की उपाधि तो उनको मिलनी ही थी, उसको तो हम लेकर ही रहते। हमने कांशीराम जी और लोहिया जी को भी भारत रत्न देने की मांग की थी, यह हमारा हक है, कोई भीख नहीं है। आगे उन्होंने बताया कि हम लोगों ने वादा किया था कि ठाकुर तेरे अरमानों को दिल्ली तक पहुंचाएंगे। हमारी पार्टी राजद ने उस वादे को पूरा किया है। ममता बनर्जी के अकेले चुनाव लड़ने की घोषणा करने पर कन्हैया कुमार का बयान आया सामने। इस वक्त विपक्षी पार्टियों के इंडिया गठबंधन को बड़ा झटका मिला है। दरअसल बीते ही दिनों बंगाल के मुख्यमंत्री और टीएमसी प्रमुख ममता बनर्जी ने ऐलान करते हुए कहा कि उनकी पार्टी अब अकेले लोकसभा का चुनाव लड़ेगी। इसकी वजह उन्होंने सीट शेयरिंग को बताई है। वहीं नाराजगी जाहिर करते हुए कहा गया है कि शिष्टाचार के नाते कांग्रेस की तरफ से बंगाल में भारत जोड़ो यात्रा, न्याय यात्रा को लेकर किसी प्रकार की सूचना भी नहीं दी गई है। अब इन मामलों को लेकर कांग्रेस के कन्हैया कुमार का बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि इंडिया गठबंधन अपनी जगह है और न्याय यात्रा का मकसद अलग है। इस देश में चुनाव होते रहेंगे, चुनाव का हमारी यात्रा से कोई मतलब नहीं है।
आईसीसी ने सूर्य कुमार यादव को चुना T twenty I cricket of the year. अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी आईसीसी ने लगातार दूसरे साल वर्ष का सर्वश्रेष्ठ टी ट्वेंटी क्रिकेटर भारत के आक्रामक बल्लेबाज सूर्य कुमार यादव को चुना है। बता दें कि सूर्य कुमार यादव ने वर्ष 2023 में 50 के करीब औसत और 150 अधिक के स्ट्राइक रेट से टी ट्वेंटी क्रिकेट में रन बनाए थे। फिलहाल वे अपनी सर्जरी की वजह से जर्मनी में हैं और आईपीएल के लिए मार्च में वापसी कर सकते हैं। आईपीएल में वे मुंबई इंडियंस के साथ खेलते नजर आएंगे। सूर्य कुमार यादव को लेकर आईसीसी द्वारा कहा गया कि भारतीय मध्यक्रम की रीढ़ इस बल्लेबाज ने कई मैच जिताए हैं। लगातार दूसरी बार उन्हें यह पुरस्कार दिया जा रहा है। उन्होंने साल की शुरुआत ही श्रीलंका के खिलाफ सात रन बनाकर किए, लेकिन उसके बाद उनका लगातार अच्छा प्रदर्शन देखने को मिला। उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ बयालीस गेंद में 80 और दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ 36 गेंद में छप्पन रन बनाए और आगे भी कई मैचों में उन्होंने अपने शानदार प्रदर्शन दिखाए थे। इसके अलावा आपको बता दें कि आज हैदराबाद के Rajiv Gandhi international cricket stadium में इंग्लैंड और भारत के बीच पहला टेस्ट मैच होने वाला है। कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। भारतीय ब्रह्म समाज की शुरुआत प्रसिद्ध समाज सुधारक केशव चंद्र सेन ने 1880 में की थी। सन सन उन्नीस सौ इकहत्तर में हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य घोषित किया गया था। शेख मुजीबुर रहमान 1975 में बांग्लादेश के राष्ट्रपति बने थे। तीन साल के अंतराल के बाद 1980 में पद्म भूषण, भारत रत्न आदि नागरिक सम्मान दोबारा प्रदान किया जाने लगा। प्रसिद्ध समाज सेवी मदर टेरेसा को 1980 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। आचार्य विनोबा भावे को उन्नीस सौ तिरासी में मनो मरणोपरांत सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से नवाजा गया था। रामसेवक शंकर ने उन्नीस सौ अट्ठासी में सूरीनाम के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ग्रहण की। 2002 में भारतीय वायुसेना के पहले एयर मार्शल अर्जुन सिंह बने। केंद्र सरकार ने 2009 में पद्म भूषण व पद्मश्री पुरस्कार की घोषणा की थी। आज के दिन को राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में मनाया जाता है। वायरल खबर में आज हम बात करेंगे कि क्या 16 अप्रैल को होंगे लोकसभा के चुनाव। लोकसभा चुनाव इसी वर्ष होने वाले हैं। हालांकि चुनाव कब होगी इसकी तारीख के ऐलान का इंतजार है। अब इसी बीच सोशल मीडिया पर एक लेटर वायरल हो रही। यह लेटर मुख्य चुनाव अधिकारी के होने का दावा कर रहा। इस लेटर में लिखा है कि 16 अप्रैल 2024 को लोकसभा का चुनाव होगा। दिल्ली के मुख्य निर्वाचन अधिकारी द्वारा सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे लेटर को लेकर अपनी बातें रखी गई हैं। उन्होंने कहा है कि चुनाव आयोग के चुनाव की योजना के अनुसार गतिविधियों की योजना बनाने के संदर्भ में किया गया है। इसका चुनाव के वास्तविक कार्यक्रम पर कोई असर नहीं पड़ता है। वहीं उन्होंने बताया कि सही समय आने पर चुनाव की तारीखों की घोषणा कर दी जाएगी। इस साइट से अपनी फोटो का बैकग्राउंड बदलकर उसे बनाए शानदार। अगर आप भी अपने फोटो के बैकग्राउंड को बदलकर अपनी फोटो को शानदार बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको एक ऐप डाउनलोड करनी पड़ती है। लेकिन आज हम आपको एक ऐसा उपाय बताने वाले हैं, उसके लिए आपको जिसके लिए आपको किसी ऐप को डाउनलोड करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बस ऑनलाइन टूल का इस्तेमाल करके आप अपनी फोटो के बैकग्राउंड को सुंदर बना सकते हैं। इसके लिए आप सबसे पहले अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र के सर्च बार में रिमूव बीजी लिखें। इस वेबसाइट के ओपन होने के बाद आपको अपलोड का ऑप्शन दिखाई देगा। इस ऑप्शन पर क्लिक कर फोटो को अपलोड करें। कुछ सेकंड बाद ही आपकी इमेज का बैकग्राउंड रिमूव हो जाएगा। अब वेबसाइट पर नीचे आपको डाउनलोड और एडिट का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करें। अब आपकी इमेज फाइल पीएनजी फॉर्मेट में सेव हो जाएगी। अगर आप फोटो का बैकग्राउंड चेंज करना चाहते हैं तो आपको एडिट के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। यहाँ आपको कई ऑप्शन दिखाई देंगे। आप तस्वीर के बैकग्राउंड में इस वेबसाइट में पहले से मौजूद कुछ फोटो लगा सकते हैं। बीते दिन भारतीय शेयर बाजार ने की शानदार वापसी। बीते दिन भारतीय शेयर बाजार कारोबारी सत्र के लिए शानदार देखने को मिला, लेकिन निवेशकों की खरीदारी लौटने के बाद बाजार में शानदार तेजी देखने को मिली। सेंसेक्स की बात करें तो यह निचले लेवल से 1000 अंक से ज्यादा की तेजी रही, तो वहीं निफ्टी में निचले लेवल से 300 अंक से ज्यादा उछाल के साथ बंद हुआ। बाजार बंद होने पर बीएसई सेंसेक्स छह सौ नब्बे अंकों के उछाल के साथ इकहत्तर हजार साठ और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी 215 अंकों के उछाल के साथ इक्कीस हजार चार सौ तिरपन अंकों पर क्लोज हुआ है। बता दें कि बाजार में banking, IT, pharma, metals, energy, infra, health care, oil और गैस के स्टॉक्स में अच्छी तेजी देखने को मिली है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, Bihar Police दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया ये हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है, इस वर्ष 2024 की गणतंत्र दिवस परेड में कुल कितनी झांकियां शामिल होंगी? ऑप्शन ए है पंद्रह, ऑप्शन बी है अठारह, ऑप्शन सी है बीस, ऑप्शन डी है छब्बीस। इसका सही उत्तर है छब्बीस। हाल ही में नई दिल्ली में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने उन्नीस असाधारण प्रतिभा संपन्न बच्चों को क्या प्रदान किए हैं? ऑप्शन ए है प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार, ऑप्शन बी है राष्ट्रपति राष्ट्रीय बाल पुरस्कार, ऑप्शन सी है राजकीय बाल पुरस्कार, ऑप्शन डी है युवा बाल पुरस्कार। इसका सही उत्तर है प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार। इसका सही उत्तर है प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस योजना की घोषणा की है? ऑप्शन ए है अंत्योदय योजना, ऑप्शन बी है आयुष्मान योजना, ऑप्शन सी है सूर्योदय योजना, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है सूर्योदय योजना। बिहार के किस जिले में उच्च स्तर के मैग्नीशियम चट्टान का खोज किया गया है? ऑप्शन ए है kaimur, ऑप्शन बी है सासाराम, ऑप्शन सी है औरंगाबाद, ऑप्शन डी है बांका।
इसका सही उत्तर है औरंगाबाद। स्वर्गीय डॉक्टर सेवाल गुप्ता का संबंध निम्न में से किस क्षेत्र में था? ऑप्शन ए है राजनीति, ऑप्शन बी है चिकित्सा, ऑप्शन ऑप्शन सी है संविधान वेत्ता, ऑप्शन डी अर्थव्यवस्था। इसका सही उत्तर है अर्थव्यवस्था। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है रंजीत मिश्रा, विकास दास, राज किशोर महतो, नौसाद रजा, भरत प्रसाद, निक्कू कुमार यादव, पंकज पंकज कुमार दास, रुद्र राजीव कुमार, सुकुमार सिंह, गोनर शर्मा, उमेश ऋषि देव, सुरेश ओरम, उजाला सिंह, शोभानंद ठाकुर, मुकेश, मंजू देवी, मनीष कश्यप, आलोक कुशवाहा, रंजीत मिश्रा, रविशंकर, गौरव यादव, विजेंद्र सिंह, प्रियंका सिंह, विवेक मिश्रा, आशीष, अतीक खान, प्रतिभा गिरी, रंजीत मिश्रा, रंजीत सिंह, रंजन कुमार, अनवर करीम खान, धीरज कुमार, ऋषुराज। इसके साथ ही बढ़ते आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, लंबी यात्रा की दूरी तय करने के लिए आप किस माध्यम से यात्रा करना पसंद करते हैं? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।